Hello Everyone, Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Folitrax Tablet के बारे में, जो कि इसका टैबलेट का इस्तेमाल कैंसर से जुड़ी पेशेंट्स में और स्किन से जुड़ी पर्पज़ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे और भी बहुत से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Folitrax Tablet के बारे में। इसमें जो कॉम्बिनेशन है उस कॉम्बिनेशन का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, किस तरीके से काम करता है, क्या नुकसान है, क्या डोज है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Folitrax Tablet, जो कि आपको है टू पॉइंट फाइव एम जी से लेकर के five M G, seven point five M G, ten M G, twenty M G तक अवेलेबल होता है। यह डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। बात करिए यह दस टैबलेट से लेकर के चार टैबलेट की भी स्ट्रिप में अवेलेबल हो जाती है। यह प्राइस डिपेंड करता है कि आप कितने एम जी के लेते हैं और कितनी टैबलेट लेते हैं, उस हिसाब से इसका प्राइस डिपेंड करता है। हमने यह बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना Folitrax Tablet के बारे में। अब बात करते हैं Folitrax Tablet में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है, मेथोट्रेक्सेट। मेथोट्रेक्सेट जो कि एक तरीके का, जो कि एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट से क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। मेथोट्रेक्सेट जो कि एक तरीके का एंटी मेटाबोलाइट और एंटी फोलेट ड्रग्स है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ऑटो इम्यून डिसीज़ के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ कैंसर के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं। बात करें यह किस तरीके से काम करता है, तो जो भी स्किन से जुड़ी समस्याएं होती हैं, जो कि स्किन सेल्स का रैपिडली ग्रोथ होने का समस्या होता है, तो उन सभी कंडीशनों में उन सेल्स को मारने का काम करता है। इसके साथ ही साथ यह एक तरीके का ऑटो इम्यून डिसीज़ में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि इम्यून सिस्टम करके कम कर करके काम करता है, जो कि इस मेडिसिन को मल्टीपल पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है सीवियर कंडीशन में, जो कि डॉक्टर की रेख देख में खास तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि इसका इस्तेमाल अदर कंडीशन जैसे कि ब्रेस्ट कैंसर के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, ल्यूकेमिया के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, लंग्स कैंसर में इस्तेमाल किया जाता है, लिम्फोमा में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ऑस्टियोसर्कोमा में इस्तेमाल करते हैं, सोराइसिस की समस्या होती है त्वचा से जुड़ी, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि स्किन सेल्स बहुत जल्दी रैपिडली ग्रोथ होता है, तो उन सेल्स के ग्रोथ को रोकने का काम करता है और मारने का काम करता है। इसके साथ ही साथ रूमेटॉइड अर्थराइटिस के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि अर्थराइटिस में दर्द, सूजन, जकड़न या अकड़न जैसी महसूस होती है जोड़ों में, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। कौन डिसीज़ में इस्तेमाल करते हैं। इन सभी कंडीशनों में जो भी सीवियर कंडीशन पे आ जाते हैं, तब इन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। इसके साथ ही साथ डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार भी अदर कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं, डिपेंड करता है डॉक्टर पे। यह था इन कॉम्बिनेशन का बेनिफिट था इस कॉम्बिनेशन का। अब बात करते हैं इस कॉम्बिनेशन का क्या डोज होता है। Folitrax जो टैबलेट में कॉम्बिनेशन है मेथोट्रेक्सेट, जो कि इसका डोज हफ्ते में एक बार ही लिया जाता है, किसी एक दिन, जैसे कि इस हफ्ते में आपने मंगलवार को लिया तो अगले हफ्ते भी मंगलवार को ही लें और जिस समय आप मंगलवार को आज लिए हैं उसी अगले हफ्ते के मंगलवार को उस समय ज़रूर करें। इसका इस्तेमाल इस तरीके से किया जाता है। इसके साथ ही साथ डोज भी डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से डोज डॉक्टर के द्वारा कंफर्म किया जाता है। इस दवा को लेना है और डोज का कंफर्मेशन, दोनों चीज़ें लेना है या नहीं लेना है और डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर के रेख देख में करें, क्योंकि डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। आप इस मेडिसिन का किसी के बताए जाने पर आप इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। यह मेडिसिन अकेले दी जाने वाली मेडिसिन नहीं है। जिस तरीके का आपको कोई प्रॉब्लम है उससे कंडीशन से रिलेटेड और मेडिसिन को कंबाइंड करके दिया जाता है, जो कि आपको बहुत जल्दी रिलीफ देने में मदद करता है। नॉर्मली इस दवा का इस्तेमाल सात से आठ हफ्ते तक इस्तेमाल किया जाता है। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, वॉमिटिंग होना, डायरिया की समस्या हो जाना, इसके साथ ही साथ डिप्रेशन, एंजाइटी, ऑस्टियोपोरोसिस, एनीमिया, इसके अलावा भी और भी सीवियर कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। इसीलिए आप इस दवा को इस्तेमाल करते वक्त हमेशा डॉक्टरों की निगरानी में रहें। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको सीवियर कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है, उन सभी कंडीशनों में आप विदाउट डॉक्टर के सलाह के रेख देख के बिना आप इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। इस्तेमाल करते भी हैं तो डॉक्टर की रेख देख में करें। तो यही था Folitrax Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.